निव येर को सेलिब्रेट करने के लिए यहाँ पे जीयो का जो 2999 रुपए वाला प्लान था उसको और भे ज़्यादा अट्रेक्टिव करने के लिए यहाँ पे जीयो ने उस रिचार्ज में 23 डेज की एक्स्ट्रा वैलिटिटी एड की होई थी जिसका जीयो ने बहुत ही अब यह सोचकर मैंने भी रिचार्ज कर लिया आप यहाँ पे देख सकते हैं जबकि मैंने यहाँ पे 2999 रुपए का रिचार्ज किया हुआ है लेकिन यहाँ पे वैलिडिटी जो है वो सिर्फ और सिर्फ 365 दिनों की है तो ऐसा कैसे हो गया है क्योंकि मैंने इसको यह जो नि आज में लेकिन जब मैं यहाँ पे अपने माई जियो एपलिकेशन में माई प्लैन में ओपिन कर रहा हूँ अपकमिंग प्लैन में तो आप यहाँ पे देख सकते हैं 2999 रुपए वाला जो प्लैन है इसकी वैलिडिटी यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ 365 दिनों के बताई जा र यह एक भावचर के रूप में आपको मिलती है बला भावचर जैसा मिलता है जो आप रिचार्ज करेंगे 2999 रुपए वाला उसमें सिर्फ आपको 365 दिनों के वैलिडिटी मिलेगी और जो 23 दिनों के एक्ट्रा भावचर जैसा मिलता है उन्होंने यह भी बताया कि हाँ वावचर है वो आपके एकाउंट में क्रेडिट होगी ही होगी यहाँ पे अभी मैं आपको दिखाता हूँ कि आप जब 2999 रुपए वाला रिचार्ज करते हैं तो जो एक्टर 23 डेस की 30 दिनों के वैलिडिटी मिलती है उसको आप अपने अकाउंट में कैसे एक्टिवेट क कर सकते हैं तो यहाँ पे आपको अपने MyGU application को open करना है open करेंगे आप यहाँ पे menu के option पे यहाँ पे क्लिक कीजे क्लिक करेंगे यहाँ पे आपको एक option दिखाई दे रहा यह वावचर वाला इस पे आप जब क्लिक करेंगे तो यहाँ पे आपके फोन में मतलब आपने जो र 25 GB वाला जो एक्स्ट्रा बेनिफिट है उसको एक्टिवेट करना है अपने नमबर पे तो आप यहाँ पे रेडियम के ओप्सन पे क्लिक करेंगे और आप बहुत ही आसानी से अपने जो एक्स्ट्रा डेटा आपको भाउचर मिलता है या फिर वैलेडिटी उसको आप अपने केस यह भाउचर नहीं मिलता है आपके नमबर पे तो आप अपने जियो कस्ट्रमर केर में कॉन्टेक करेंगे और वहाँ पे आपको कंप्लेन रेज करना है कि आपने जो रिचार्ज किया 2999 रुपय वाला उसमें आपको कोई भी भाउचर नहीं मिला हुआ है तो वहाँ पे 2999 रुपय मतलब 3,000 रुपय तो अल्मुष पूरा का पूरा पे करना ही पड़ेगा लेकिन मैंने यहाँ पर एक वीडियो बनाई हुई है जिसका लिंक मैं डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूँ इसमें मैंने बताया हुआ है कि कैसे आप 2999 रुपय वाला जो प्लैन है उसको 2,884 रुपय में कैसे कर सकते हैं मतलब यहाँ पे सिधा सिधा आप 115 रुपय बचा सकते हैं यह 2999 रुपय वाले प्लैन में उसके बाद यह जो रिचार्ज प्लैन है यह 2999 रुपय वाला यह बहुत ही जादा अट्रेक्टिव हो जाता है मैं आपको बताता हूँ जैसे 2.5 जीवी डेटा मिल रहा है 3080 दिनों के वह लेडिटी मिलती है जिसमें आपको मतलब 970 जीवी टोटल driven डेटा मिल रहा है फ्लस 75 जीवी एक्स्ट्रा मिल रहा है मतलब टोटल यहाँ पे 1045 जीवी आपको data मिल रहा है अगर आप इसको 2,884 रुपै से डिवा़ई करेंगे त मैं यहां पे आपको दिखा हूँ कि तो जो 749 रुपय वाला प्लान है इसमें आपको टोटल 90 दिनों के भैली डिटी मिलती है और 2 जीवी डेटा पॉर डे मिलता है इसका मतलब 90 दिनों के हिसाब से 180 जीवी आपको डेटा मिलता है अगर आप 749 को 180 से डिवाइड करेंगे तो आप 2999 रुपय वाला रिचार्ज कर सकते हैं जहां पे एक जीवी की कोश्ट सिर्फ 2 रुपय और कुछ पैसे पढ़ने वाली है ठीक है तो यह रिचार्ज आपके लिए बहुत ही ज्यादा बेनिफीसियल है अगर आप एक लॉंग टम में रिचार्ज प्लान ढून रहे है तो फिलहाल इस टाइम पे यही रिचार्ज करना आपके लिए बहुत ही ज्यादा फाइदे मन होने वाला है ठीक है तो मैं उमीद करता हूँ कि आपको यह वीडियो पसंद आई होगी तो वीडियो को लाइक करें सेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करें मिलते हैं करстру feature तो वाल इस दूख भॉगाई अदृड़ राओड़ ुब्सक्राइब करें करें मिलते हैं पुलादे मिलते हैं उैकında पर बाला ही तो वीलते हैं लिए तो-वागवाइा Are you?